कुछ समय में कुछ ऐसा हुआ, कुछ घटनाएं इस तरह की घटी कि हमें हमारा सिटी के अंदर जो जयपुर चार दीवारी में घर था, उस घर को बेचना पड़ जाता है, क्योंकि घर की माली हालत बहुत ही ख़राब थी। घर खुद का था पर खाने के लिए पैसे नहीं हुआ करते थे। स्थिति इतनी बुरी थी 2002 तक कि हमें 2002 आते आते तो घर ही बेचना पड़ गया। तो जितनी भी आइसक्रीम बचेगी उसके वो पैसे काटता नहीं था और उन आइसक्रीम को फेंका जाता था, तो फेंकने से पहले मैं अक्सर खा लिया करता। 2004 में मेरी जब टेंथ हुई तो उस समय, उससे पहले मैंने छुट्टियों में एक कट्टा फैक्ट्री के अंदर काम किया रहा था। हमारा फर्स्ट ईयर आने से पहले इलेवेंथ क्लास में मेरी सिस्टर की शादी हो जाती है, तो जो हमने घर 2002 में बेचा था, 2005 के अंदर मेरी सिस्टर की शादी के दौरान वो घर बिक जाता है। भगवान को कुछ और मंजूर था। मेरी जैसे ही बैंक में जॉब लगी 2013 में, तो मैंने 10 जून को ज्वाइन किया था और 6 जुलाई को जब मैं जयपुर ही आया हुआ था किसी बहुत ज़रूरी काम से, तो मेरे भाई ने जान दे दी। नमस्कार, मेरा नाम महिपाल सिंह राव है और मैं पेशे से एक बैंकर हूँ। मेरी कहानी शायद बहुत से लोगों से मैच करती होगी, पर हाँ, इस कहानी के अंदर कुछ ऐसे हिस्से हैं और कुछ ऐसे किस्से हैं जो आप सब लोगों से और या शायद कुछ लोगों से मैच हों और कुछ लोगों से ना भी हों, और बहुत से लोगों से तो बहुत मुश्किल है कि हो पाए होंगे। मैं एक बहुत ही मध्यम वर्गीय परिवार से आता हूँ। मेरा जन्म जयपुर में हुआ है। मेरे पापा पेशे से एक इलेक्ट्रीशियन हैं जो कि लाइट फिटिंग का कार्य करते हैं। मेरी मदर जो हैं वो हाउसवाइफ हैं। मेरी कहानी शुरू होती है मेरे जन्म के साथ में। मेरा जन्म जिस परिवार में हुआ उस परिवार में दो भाई थे, मेरे पापा और और पापा जो थे वो कुछ समय पहले तक एक पेट्रोल पंप पे कार्य किया करते थे और मेरे बड़े पिताजी जो ताऊजी थे वो भी वहीं पर कार्य किया करते थे। कुछ समय में कुछ ऐसा हुआ, कुछ घटनाएं इस तरह की घटी कि हमें हमारा सिटी के अंदर जो जयपुर चार दीवारी में घर था, उस घर को बेचना पड़ जाता है। उस घर को बेचने के बाद में हम दोनों ही परिवार अलग-अलग रहने लग जाते हैं। उसके बाद में एक कहानी मेरी और मेरे घर की चालू होती है और एक कहानी जो है वो अलग है मेरे बड़े पिताजी की। हम आज सिर्फ हमारी और सिर्फ मेरी कहानी की बात करेंगे। मेरी कहानी के अंदर शुरुआत में 1994 में जब हमने हमारा सिटी वाला घर बेचा और हम एक जयपुर के ही थोड़े से आउटर एरिया में मुरलीपुरा में आकर के रहने लगे, तो मेरे पापा एक अकेले अर्निंग मेंबर थे। हम चार भाई बहन हुआ करते थे, चारों का खर्चा उठाना और अकेले कमाने वाले इंसान, और साथ में क्योंकि एक राजपूत परिवार से बिलोंग करता हूँ तो थोड़ा सा स्टेटस सिंबल मान लीजिए या कुछ भी, लेकिन पापा कुछ कुछ ड्रिंक भी किया करते थे उस समय। और बस उन्हीं दिनों के अंदर आ, कुछ इस तरह की कहानियाँ और कुछ किस्से बने हमारे बीच में। हमारी लाइफ कुछ इस तरह से आ, मोड़ दर मोड़ चेंज होती रही, कुछ अलग-अलग स्तर हमने अचीव किए और हमने अलग-अलग तरीके के लोग और बहुत सारी चीज़ें देखने को हमें मिली।
अगर मैं बात करूँ मेरी स्कूलिंग की, तो मेरी स्कूलिंग इस तरह की हुई कि हमारी कभी भी, हम चारों ही बहन भाइयों की फ़ीस कभी भी समय पर नहीं जा पा जा पाती थी, क्योंकि मम्मी घर पे ही रहती थी, पापा कभी भी स्कूल में नहीं जाते थे। मेरी माँ जो थी वो हमेशा बार्गेनिंग करती थी। फ़ीस जहाँ बीस हज़ार रुपये होती थी वहाँ हम पाँच या सात हज़ार रुपये के अंदर मम्मी मना लिया करती थी। साल में मुश्किल से एक बार या दो बार फ़ीस जमा हुआ करती थी। बहुत से बच्चों को डांटा जाता था, पर मम्मी का व्यवहार अच्छा था, पापा की भी रिस्पेक्ट थी थोड़ी बहुत, तो उस वजह से कोई हमें इतना बुरा कहता नहीं था और थोड़ा बहुत जितना भी दे देते थे उतने में हमारा काम चल जाया करता था। अब चूँकि घर की माली हालत बहुत ही ख़राब थी, घर खुद का था पर खाने के लिए पैसे नहीं हुआ करते थे। स्थिति इतनी बुरी थी 2002 तक कि हमें 2002 आते आते तो घर ही बेचना पड़ गया। इस 2002 तक की कहानी के बीच में कुछ हुआ यूँ कि जब भी हमें खर्च के लिए भी पैसे चाहिए होते थे तो हमारे पास पैसे हुआ नहीं करते थे। मैं और एक मेरा छोटा भाई। एक बार की बात है, सकरात के दिन पूरी गली में हमारे घर के आजू बाजू में सब जगह सब लोग नई नई पतंगे और मांझा लेकर के अपनी अपनी छतों पर थे। पर आप विश्वास नहीं करेंगे, हमारे घर पे दाल की पकौड़ियाँ बनाने तक के पैसे नहीं थे। पापा जाते हैं एक किराने की दुकान पर और वहाँ से कुछ खरीद करके लाते हैं, वो भी उधार के अंदर, जो कि हमसे जितना भाव होता था उससे एक दो रुपये ज़्यादा ही मिला करता था। पापा लेकर आए और हम दोनों भाई एक पास ही के पार्क के अंदर पतंगे लूट रहा लूट रहे थे। वही पतंगे जो हमने सकरात के दिन चौदह नौ चौदह जनवरी के दिन लूटी, वो हमने पंद्रह जनवरी के दिन और सोलह जनवरी और उसके बाद में उड़ाई। तो इतना बुरा हमारा समय था। अब हर बच्चे को शौक़ होता है कि कुछ भी खाए, कुछ पिए, कुछ खरीद ले, दोस्तों के साथ में घूमे फिरे, वीडियो गेम खेले। उस समय निंजा विंजा बहुत सारे गेम्स चला करते थे। टेकन थ्री करके एक गेम था, आ, उसका गियर्स वाला, वो गेम चलता था। हमें भी शौक़ था लेकिन हम खेल नहीं पाते थे। तो हुआ कुछ इस तरह का, हमारे पास में एक भैया रहते थे और उनके बहुत सारे काम थे। जैसे शाम के टाइम पे सर्दियों के समय में वो मूँगफली बेचा करते थे, दिन के अंदर वो सिंगाड़े बेचा करते थे, शाम को गर्मियों के समय में वो सोडा वाटर लगाया करते थे और एक उन्हीं के मौसा जी थे वो फलूदा बेचा करते थे। दिवाली के समय पे वो सीताफल बेचा करते थे। आप विश्वास नहीं करेंगे, पर जब वो दिन थे हमारे गरीबी के, बिल्कुल जब हमारे पास में कुछ भी नहीं हुआ करता था और शौक़, और बच्चे को खाने का शौक़ होता है, बस उसी शौक़ को पूरा करने के लिए अक्सर मैं मेरी स्कूल ख़त्म होने के बाद में पास ही की एक बड़ी स्कूल जहाँ पर कि वो भैया आइसक्रीम का ठेला लगाते थे, मैं जा कर के उस आइसक्रीम को बेचने के लिए पहुँच जाता था उनके ठेले पर। और सिर्फ लालच कितना सा था कि वहाँ से निकलने के बाद में दो तीन घंटे घूमने के बाद में गलियों गलियों आइसक्रीम बेचने के बाद में जब हम उस आइसक्रीम के मेन डिस्ट्रीब्यूटर के वहाँ पहुँचेंगे उस ठेले को जमा कराने के लिए शाम को, तो जितनी भी आइसक्रीम बचेगी उसके वो पैसे काटता नहीं था और उन आइसक्रीम को फेंका जाता था, तो फेंकने से पहले मैं अक्सर खा लिया करता था। ये एक मेरा शौक़ पूरा हो जाता था। इसी तरह से शाम के समय में गर्मियों में सोडा वाटर और फलूदा मैंने बहुत बनाया है, नींबू पानी बहुत बनाया है, हाथ से गोल गोल करके खूब पिलाया है।
फलूदा बहुत बेचा है, मूँगफलियाँ इतनी सेकी है कि घर वाले भी मुझे कहने लग गए कि अब तू अगर आज फ्री है तो आज मूँगफली सेक करके सिखा दे, मतलब खिला दे। ये कुछ इस तरह से चलता रहा। उसके बाद में मेरी स्कूलिंग चलती रही। 2002 के बाद में जब हमारा घर बिका, उसके बाद में एक मेडिकल सेंटर पे मेरी मम्मी ने मुझे बैठा दिया, क्योंकि वही बच्चों के सभी के शौक होते हैं बाहर घूमना फिरना और बैठना नहीं। सुबह साढ़े छः बजे मैं मेडिकल पे जाता था, शटर उसका ओपन करता था, साढ़े ग्यारह बजे तक मेडिकल पर बैठता था, वहीं पर रहता था, पढ़ाई करता था। साढ़े ग्यारह के बाद में बारह से पाँच तक मेरी स्कूल हुआ करती थी। पाँच बजे स्कूल से घर आता था वापस से, छः बजे दोबारा मेडिकल पे जाता था, रात को दस, साढ़े दस या ग्यारह बजे तक मैं मेडिकल पर ही रहता था। वहाँ एक भैया थे मेरे, वो मुझे पढ़ाया करते थे। उन्हीं की वजह से एट्थ के अंदर मेरी ठीक ठीक परसेंटेज बन गई, फर्स्ट डिवीजन पास हो गया मैं। जहाँ किसी को लगता नहीं था कि मैं पास होऊंगा, वहाँ मैंने अच्छे मार्क्स लेकर आया। नाइन्थ में भी मैं वहीं रहा। आठवीं के एक्सपीरियंस को देखते हुए, मेडिकल पे अच्छा काम करते हुए देखते हुए, हमारे अंकल जो थे उनको लगा कि यार अच्छा बच्चा है, घर की स्थिति भी अच्छी नहीं है, तो क्यों ना इसे कुछ पेमेंट देना चालू करें। आप विश्वास नहीं करेंगे, 2003 जब मैं नाइन्थ क्लास में पहुंचा था तो नाइन्थ क्लास में आप क्या मानेंगे एक बच्चे को क्या पेमेंट मिलता होगा, और वो भी वो बच्चा जो दिन के कम से कम दस घंटे उस मेडिकल सेंटर को देता था। मात्र मेरी स्कूल की महीने की फ़ीस, और जो कि थी दो सौ बीस रुपये। मैंने लगातार बारह महीने उसी मेडिकल पर काम किया और दो सौ बीस रुपये महीने का कमाता था। जब पैसे देने की नौबत आती थी, जब दिन आता था, और तो वो कभी बात भी नहीं करते थे मेडिकल वाले, और बस ऐसा था कि हाँ ठीक है, कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है। मुझे बार बार कहना पड़ता, तब जा कर के दस दिन बाद में कभी पैसे मिलते हैं। नाइन्थ क्लास हुई, उसके बाद में मैंने उस मेडिकल को छोड़ दिया, क्योंकि पैसे बहुत कम थे। तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, यहीं पर काम करूँगा तो कैसे पार पड़ेगी। और पापा का वही, पापा अकेले कमाने वाले थे और चार या पाँच जने हम खाने वाले थे। आगे ज़िंदगी चलती है। 2004 में मेरी जब टेंथ हुई तो उस समय, उससे पहले मैंने छुट्टियों में एक कट्टा फैक्ट्री के अंदर काम किया, जहाँ पर रात को गरम-गरम जो कट्टे निकलते थे, उनके बाद में मैं एक बार नाइट ड्यूटी हुआ करती थी, रात को आठ से लेकर के सुबह आठ बजे तक, यहीं पास में वीकेआई के अंदर हम वहाँ सो जाया करते थे कई बार गलती से, तो पेमेंट भी कट जाया करता था। लेकिन मुश्किल से पंद्रह या सत्रह दिन काम किया, एक नाइट के सिक्सटी सेवन रुपये मुझे मिलते थे। और पंद्रह से सत्रह दिन काम करने के बाद में मेरे हो गई माता निकल गई, तो उसके बाद में मैंने वो जॉब भी छोड़ दी, पैसा भी मुझे वहाँ से नहीं मिला और इलाज पे भी अच्छा खासा खर्च हो गया। नाइन्थ क्लास होने के बाद में जब मैं टेंथ क्लास के अंदर आता हूँ तो टेंथ की क्लास के एग्ज़ाम देने के बाद में मैंने छुट्टियों में एक शॉप पर काम किया। यहाँ पर विद्याधर नगर में हमारी थी, एक अंकल की शॉप थी, इलेक्ट्रॉनिक्स की वो शॉप हुआ करती थी। टेंथ की छुट्टियाँ थी तो मैं वहाँ गया, उन्होंने मुझे सिर्फ बारह सौ रुपये दिए, और वो भी आठ सौ रुपये, सॉरी आठ सौ रुपये मेरी सैलरी हुआ करती थी पूरे मंथ की। संडे संडे या फिर वीकली एक छुट्टी मिला करती थी मुझे, और टाइमिंग हुआ करता था सुबह दस से लेकर के रात को दस बजे तक का, या फिर कस्टमर आने तक जब तक आएंगे।
इस तरह से ये चला काम। मैंने महीने डेढ़ महीने किया, मेरा टेंथ का रिजल्ट आया, मैं फर्स्ट डिवीजन पास हो गया। पास होने के बाद में अंकल को बहुत अच्छा लगा, पर मैंने जॉब छोड़ दी क्योंकि मुझे एलेवेंथ कॉमर्स में एडमिशन मिल ही गया था और लेना ही था मुझे। इलेवेंथ में दिवाली का समय आया तो वही इंसान जिसने मुझे आठ सौ रुपये पूरे महीने के दिए थे, उसी इंसान ने मुझे वापस से बुलाया और कहा कि तू शाम को सिर्फ चार घंटे आ जा, क्योंकि तू डेमो बहुत अच्छा करता है। बहुत से अच्छे प्रोडक्ट्स थे वहाँ पर, टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, ये सब के कोई पढ़ा लिखा वहाँ पर था नहीं एम्प्लॉय। तो उन्होंने मुझे बुलाया, मैं गया, चार मतलब उन्नीस दिन सिर्फ काम किया मैंने, चार चार घंटे शाम को, और मुझे उन्होंने बारह सौ रुपये दिए। तो ये था कि उस समय मैं किस तरह से कमा पाया। फर्स्ट ईयर आता है, फर्स्ट ईयर के अंदर कुछ इस तरह का हुआ कि पापा का ठीक है काम चल ही रहा था। हमारा फर्स्ट ईयर आने से पहले इलेवेंथ क्लास में मेरी सिस्टर की शादी हो जाती है। तो जो हमने घर 2002 में बेचा था, 2005 के अंदर मेरी सिस्टर की शादी के दौरान वो घर बिक जाता है। उसको बेचने के बाद जो प्लॉट्स लिए थे वो भी बिक जाते हैं, और उसके बाद में एक जो था थोड़ा सा कर्ज भी हो जाता है हम पर, और वो कर्ज भी थोड़ा सा नहीं था उस समय के हिसाब से, अगर 2005 में देखें अकेले कमाने वाले के हिसाब से तो बहुत हुआ करता था। इस कर्ज़ को चुकाने के लिए, चूँकि मैं घर का बड़ा बेटा था, मुझसे बड़ी बड़ी सिस्टर थी, उनकी शादी हो चुकी थी, तो मैंने अपने पापा के साथ में काम संभाला। एक साथ ग्यारह फिटिंग्स हमने की, लगभग एक लाख रुपए से ऊपर हमने छः महीने के अंदर कमाया। हमारे लिए बहुत बड़ी रकम थी। दो आदमी मेरे साथ में और पापा के साथ में काम किया करते थे। एक ही दिन में तीन तीन चार चार सेंटर हम देखा करते थे, कभी कहीं फिटिंग कर रहे, कभी कहीं। तो मतलब आप ये देख लीजिए कि काम करते करते चेहरे पे फुंसिया, हाथ वाथ बिल्कुल ख़राब, और कुछ इस तरह की परिस्थितियाँ हमने देखी जब फर्स्ट ईयर में मैं आया। कैसे जैसे करके कर्ज चूकता है। मुझे मेरे मौसी के बेटे हैं, उन्होंने बोला कि तू यार महिपाल ये काम छोड़, तेरे लायक नहीं है, तू पढ़ा लिखा है, तू कुछ अच्छा कर। मुझे वो एक फाइनेंशियल कंपनी थी, उनके वहाँ पर भैया के पास लेके गए, विपिन भैया उनका नाम था। आज वो कहीं गुजरात में किसी कंपनी में काम करते हैं, शायद उन्होंने अपना बिजनेस डाल दिया है। उनके पास जब मैं गया तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं रख तो लूँगा लेकिन टारगेट रहेगा। तो मैंने दो तीन दिन काम किया। काम करने के बाद में मुझे मुझे पता चला कि मुझसे ये टारगेट हो नहीं पाएगा। मैंने जॉब छोड़ दी, मैं वापस आ गया। मेरा रिजल्ट आया ट्वेल्थ का, और उसके बाद में भैया का वापस से कॉल आया कि तू आया नहीं। तो मैंने कहा कि भैया मेरे पास में पेट्रोल के पैसे नहीं है, मैं गाड़ी नहीं चला सकता। तो बोले कि तू आ एक बार बात करते हैं। भैया ने मुझे बुलाया, मुझसे पूछा कि तेरी गाड़ी की किश्त कितनी जाती है। तो मैंने कहा भैया चौबीस सौ सड़सठ रुपये जाती है। तो भैया ने कहा चल ठीक है, मैं तुझे ये हर महीने दूंगा ढाई हज़ार रुपये। मैंने कहा ठीक है भैया, और पेट्रोल? बोले पेट्रोल तू जितना डेली खर्च करेगा उतना तू लिख लिया करना एक डायरी में, मैं तुझे वो भी दूंगा। भैया ने मुझे पेट्रोल के पैसे भी दिए और वो भी दिया। साथ ही साथ मैंने एक फाइनेंशियल कंपनी में काम करना स्टार्ट किया। उस कंपनी की दो महीने बाद में एक साथ नौ हज़ार रुपये सैलरी आई। तब तक उन भैया ने मुझे दो ढाई महीने का जो पेमेंट था वो देते रहे, मेरी इंस्टॉलमेंट जाती रही बाइक की, और साथ ही साथ पेट्रोल का खर्चा निकलता रहा। पूरा खर्चा भैया ने जैसे ही मेरी सैलरी आई तो उन्होंने मुझसे कहा कि देख आज तक मैंने तुझे सिर्फ सहारा दिया था, इस लाइन में लाना चाहता था मैं तुझे और तुझे कमाने के लायक बनाना चाहता था। आज तेरा और मेरा हिसाब अलग कर लेते हैं, ये पूरा हिसाब जोड़ दे, तुझे मैंने कितनी सैलरी दी है और कितना तेरा पेट्रोल का पैसा हुआ है वो सब कुछ तू मुझे वापस दे, और अब से तू अपने आप करेगा सब कुछ जो भी करना है तुझे। अब से विपिन भैया सिर्फ तेरे गार्जियन की जैसे रहेंगे इस सेक्टर में, बाकी तेरा मेरा कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद से मैंने कंटिन्यू अपनी जॉब की। वहाँ पर ग्यारह महीने जॉब करने के बाद में कुछ हुआ यूँ कि जिस लड़के की ट्वेल्थ के अंदर 72% थी, कोई भी कॉलेज उसको एडमिशन देने को तैयार था। यहाँ तक कि हमारे यहाँ राजस्थान का जो फेमस कॉलेज है, कॉमर्स कॉलेज बॉयज़ के लिए, कॉमर्स का गवर्नमेंट कॉलेज, उसमें भी मुझे एडमिशन मिल रहा था। सेकेंड ईयर के अंदर मुझे कोई कॉलेज एडमिशन देने को तैयार नहीं था, क्योंकि फर्स्ट ईयर में जॉब के चक्कर में, कमाने के चक्कर में मेरी बैक लग गई अकाउंटेंसी के अंदर। जिस जिस कॉलेज में मैं गया, ऐसा कॉलेज भवानी निकेतन, आजू बाजू में बहुत सारी जगह, उन सभी कॉलेजेस ने मना कर दिया कि आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा, आप नंबर जोड़िए इसमें छत्तीस छत्तीस और अगर फोर्टी फाइव परसेंट बनती है तो हम सेकेंड ईयर में लेंगे, पर परसेंटेज बन रही थी जोड़ने के बाद में फोर्टी फोर। ये सुनते ही मुझे ऐसा लगा कि मैं गलत जगह पे हूँ। मैंने हाथों हाथ गया, जॉब छोड़ी। आप मानेंगे सिटी फाइनेंस, मतलब वहाँ मैं फाइनेंशियल कंपनी में जहाँ जॉब किया करता था, उस जॉब के दौरान हमेशा मैं दस हज़ार रुपये मंथली कमाता था। लास्ट सैलरी मेरी थी सिर्फ पचास रुपये। अब आप खुद सोचिए कि जिस इंसान ने पूरे महीने बाइक चलाई होगी, पेट्रोल चलाया होगा, लेकिन फिर भी वो पचास रुपये की एक सैलरी, लास्ट की सैलरी पचास रुपये, आज भी मुझे याद है। मैंने टू थाउजेंड सेवन में वो जॉब छोड़ी और उसके बाद में एक कॉल सेंटर था, सरकारी जो टेलीकॉम कंपनी थी, उसके अंदर चौबीस सौ पचास रुपये में नाइट शिफ्ट किया करता था मैं। वहाँ पर मैंने तीन महीने जॉब की, साढ़े सात हज़ार रुपये टोटल कमाए और उसी से मैंने अपना ट्यूशन का खर्चा निकाला, क्योंकि मैं घर से लेना तो ये मान लीजिए कि नाइन्थ के बाद से बिल्कुल छोड़ चुका था। अपनी फ़ीस, अपने भाई बहनों की फ़ीस फर्स्ट ईयर से तो पूरी तरह से मुझ पर ही डिपेंड करती थी। तो जो भी मैंने कमाया वो वहाँ पर लगाया जब मैं फाइनेंशियल कंपनी में था। और उसके बाद में मैंने कॉल सेंटर में जॉब की। सेकेंड ईयर के अंदर फिफ्टी फाइव परसेंट सेकेंड ईयर में सारे पेपर क्लियर और बैक के भी जो दोनों पेपर थे वो मैंने क्लियर किए। फाइनल ईयर आते आते कोई बैक नहीं था। फाइनल ईयर में मैंने एक हाइपर सिटी करके हमारी एक कंपनी थी, उसमें उनचालीस सौ पचहत्तर रुपये सैलरी मिलती थी। वहाँ पर मैंने जॉब की नौ महीना पाँच दिन। उस नौ महीना पाँच दिन के बाद में मुझे एक बी पी ओ से कॉल आया, वहाँ पर मैं गया और वहाँ से मेरी लाइफ थोड़ी सी टर्न अराउंड होना स्टार्ट होती है। जो कंपनी थी उसमें बहुत अच्छे अच्छे से लोग मिले मुझे। मेरा एक बहुत ही अच्छा दोस्त बना जो आज असिस्टेंट कमांडेंट है, राहुल भारद्वाज उसका नाम है। आज मैं जो कुछ हूँ, आज अगर आपके सामने भी हूँ, इस लायक भी हूँ कि मैं अपने बारे में बता पा रहा हूँ, तो आप मानिए कि कहीं ना कहीं उसी का हाथ है। 2009 में जब मैंने उस कंपनी को ज्वाइन किया तो पहला वो शख्स था जिसने मुझे बताया कि कोई गवर्नमेंट जॉब भी होती है, कि तू तैयारी भी कर सकता है और तुझ में वो बात है। उससे पहले मुझे कभी नहीं पता था, ना कभी लगता था कि मैं कुछ कर भी पाऊँगा। तो उसी ने मुझे बताया और उसी के कहने पर मैंने बस थोड़ा सा प्रिपरेशन स्टार्ट किया। धीरे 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 कुछ इस तरह का हुआ कि मेरा आना जाना और उसके घर पे ही रहना अधिकतर टाइम, सिर्फ मैं अपना खाना खाने और रात को सोने के लिए अपने घर आया करता था, वरना सारा समय उसी के साथ बीत जाया करता था मेरा। छुट्टियाँ हमारे साथ होती थी, हमारे आना जाना हम दोनों का साथ में हुआ करता था, बहुत अच्छी बॉन्डिंग हुई। सिर्फ और सिर्फ एकमात्र वो टीचर था जिसने मुझे आज इस लेवल पे पहुंचाया। उसी के साथ पढ़ते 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 मैं यहाँ तक आया। जॉब करने के बाद में साथ में मेरी छोटी बहन और छोटा भाई, इसकी भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, एक अलग सा एंगल। मेरा छोटा भाई जो था उसने सीपीटी में फर्स्ट अटैम्प्ट के अंदर ऑल इंडिया तेरहवीं रैंक हासिल करी, लेकिन भगवान को कुछ और मंजूर था। मेरी जैसे ही बैंक में जॉब लगी 2013 में, तो मैंने 10 जून को ज्वाइन किया था और 6 जुलाई को जब मैं जयपुर ही आया हुआ था किसी बहुत ज़रूरी काम से, तो मेरे भाई ने जान दे दी। जी हाँ, जान दे दी। आप सोच रहे होंगे कि इतना प्रेम से कैसे बोल पाता है, पर सच ये है बहुत पुरानी बात हो चुकी है और पूरी फैमिली भूलना चाहती है उस बात को। भूलना मैं भी चाहता हूँ, पर कुछ चीज़ें भूल ही नहीं जाती है। एक मेरिट होल्डर बच्चा जिसको आस थी, जो हमेशा इंटरव्यू तक में ये कहता था कि मेरे भाई की वजह से मैं हुआ, मेरे भाई की वजह से हुआ, और मेरा तो सीना एकदम चौड़ा हो जाया करता था कि ठीक है मैं तो अभी जवान हूँ, बच्चा हूँ, फिर भी मेरा छोटा भाई जो चार साल छोटा है वो मुझसे ये कहता है कि यार मैं भाई की वजह से बना हूँ। बहुत बड़ी चीज़ें थी। कई जगह अखबारों में सब जगह उसकी फ़ोटोज़ लगी, जिस क्लासेस में वो पढ़ता था उसने स्कॉलरशिप दी, कैश में बहुत सारे प्राइजेज उसको मिले। बहुत कम समय में उसने बहुत नाम कमाया, पर इतना ही साथ था मेरा और उसका। 2013 में मेरा भाई चला जाता है। उसके बाद में जून में मेरी जॉब लगी, जुलाई में मेरा भाई चला जाता है। और जब बहुत बुरा समय था, जब मैं अकेला बाहर रहता था झालावाड़ में, मन नहीं लगता था, लेकिन फिर भी मेरी छोटी बहन थी, उसने कंटिन्यू अपनी पढ़ाई जारी रखी और भगवान की कृपा हुई और राजस्थान हाई कोर्ट के अंदर उसने भी स्टेनो की जॉब पा ली। कुछ समय तक उसके साथ में बहुत समस्या रहती थी, घर पे काम काज ये सब चीज़ें, तो उसको भी मैं बस जेनपैक्ट में जब मैं एक जॉब कर रहा था बीपीओ के अंदर, तो उसी दौरान मैंने उसे भी एक छोटा सा रूम लेकर के, मैंने क्या रखा है मतलब बस भगवान की कृपा थी और उसने कहा और मैंने कर दिया। उसने बहुत कम खर्चे में एक छोटा सा रूम लिया, वहीं पर ट्यूशन की और वहीं पर करते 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 उसकी जॉब लग गई। आज वो गेस्टेड ऑफिसर है राजस्थान हाई कोर्ट के अंदर और मैं एक बैंक के अंदर हूँ। कुछ इसी तरह की मेरी कहानी थी। इसके बाद में मेरी शादी होती है 2015 के अंदर। मेरी वाइफ बीएड थी लेकिन जॉब नहीं थी। शादी करने का कारण और बहुत समय लेने का कारण सिर्फ यही था कि एक ऐसी लड़की मिले जो शादी के बाद में जॉब लग सके और वो भी गवर्नमेंट जॉब। मेरी वाइफ से जब मैं मिला तो उनका और मेरा एक ही पॉइंट था कि उसे जॉब करनी थी तो गवर्नमेंट और मुझे जॉब करानी थी तो गवर्नमेंट। उन्होंने अथक प्रयास किए शादी के बाद में। जब हमारी बेटी हो गई 2016 में, उसके बाद भी वो कंटिन्यूस लगी रही और 2018 में राजस्थान session कोर्ट के अंदर उसने भी जॉब पा ली। तो मेरी कहानी का कुछ सार इसी तरह का निकलता है कि बहुत से स्ट्रगल्स आप देखेंगे जीवन में, बहुत सी कठिनाइयाँ भी आपके सामने आएंगी, लेकिन अगर आप सही हैं और आपको संगत सही मिले तो आप ये मान के चलिए कि सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। एक वो इंसान जिसने 2002 से बेघर था, उसने इस कहानी के दौरान 2010 में अपने कमाए हुए थोड़े-थोड़े पैसों से 10-10, 20-20 हज़ार रुपये कर्ज करके एक प्लॉट लिया 1,15,700 रुपये में। आज उसी इंसान ने 2013 में भाई के जाने से पहले, जॉब लगने से पहले, उस प्राइवेट जॉब से जो बीपीओ में थी, उसी से 2,70,000 रुपये में दो कमरे बनाए जिसमें टीन शेड हुआ करती थी। और आज उसी घर के ऊपर छत है बाकायदा और वही दो कमरे ऊपर हैं याददाश्त के तौर पे। और आज हमने एक अच्छा खासा जीवन स्तर पा लिया है, जिसकी बदौलत हमारे जीवन में मुझे नहीं लगता कि जहाँ से मैंने शुरू किया था वहाँ से मैं बहुत कम कर पाया हूँ, मैं बहुत ज़्यादा अचीव कर पाया हूँ और भगवान की कृपा है और मैं उसे धन्यवाद देता हूँ ऊपर जो कोई भी है। और आपसे भी यही अनुरोध करूँगा कि आप मेहनत करें, कमी ना छोड़ें, आप मान के चलिए कि सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। Thank you.